वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते दो दन पहले श्री दर्बार साहिब हरमंदर साहिब के अंदर भारत के चीफ जस्टिस ओफ इंडिया है वो श्री दर्बार साहिब हरमंदर साहिब नतमस्तक होते हैं दर्बार साहिब के अंदर पहुंच कर जो वहाँ पर प्रिविलिज ग्जैसिंग अंहिव बूए प्रमैनिक ने अख में प्रीज कि प्रीज क्वरा ट। सब्सक्राइब दूए आप ऐसाट सब्कूल कृश्ट आपको के समझाएग प्रफाइब में कि एपता डूबतें में थे इसाट है। दोस्तों यहां पर CGI चंदर चूड़ जी कहते हैं कि वो 1975 के करीब आसपास वो यहां पर दरवार साहिब के अंदर नतमस्तक होने आये थे जब और चोटे थे बच्पन के अंदर थे लेकन अब फिर से यहां पर आए है काफसरी बाते उनोंने आपता कैमरा थी जो सिख संगत के साथ की है या से पीजी के साथ की है तो उसके अंदर उन्होंने यही कहा कि मुझे यहां पर आकर बहुत आत्मिक शांती मिलती है और यहा सार के अंदर ये इकलोती एक ऐसी जगह है जहां पर हर किसी को दोस्तों सकून मिलता है जब हमने देखा कि दस दुनिया के जो हमने एक वीडियो बनाया था दुनिया के दस परसीद सबसे ताकतवर जो राश्टर पते थे जब दरबार साहिब हरमंतर साहिद के अंदर नतमस्त ताकत हमारे पूरे देश को पता है लेकिन जब इनकी कलम की ताकत आकर दरबार साहिब के अंदर चली तो इन्होंने क्या शब्द लिखे कि मुझे आनंद आ गया है ये रूहानियत का केंदर है और बहुत ही अच्छा बाता वरन इनको यहां पर लगा और इन्होंने बहुत जो संबंदित कार्याला है उसको भी वो लिखेंगे लेकिन साथ हिसा जब सीजी चंदर चूड़ दी दरबार साहिब के अंदर नतमस्तक हुए तो यह सभी को देखकर बहुत अच्छा लगा तो वीडियो के बारे में आप क्या कहेंगे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बत